नमस्ते गुरु जी, मैंने आपसे राइपूर में भी मुलाकात करी थी करीब साथ साल पहले, अभी मैं अपने बेटे के बारे में पूछना चाहती हूँ, क्या सुब नाम है बेटे का? अंकित तिवारी, क्या नाम? अंकित तिवारी, तारिक बताईए, बताओ, नव अगस्त पचासी, समय बताई, दो भारा इंक्यावन, बारा इंक्यावन, कहा का जना? बिलासपूर, बैठिये, गहवईजी बैठिये, नव इंक्यावन, बारा इंक्यावन, दो पहर, बिलासपूर, क्या जानना चाहती हूँ, क्या हूँ? इनका संदान नहीं है, इनकी सर्विस केरि आजीविका का साधन और संतान दो प्रसना है पिछले साल कोई गर्व आया था क्या प्रयास किये थे एक पीला पुखराज छोटा सा पहना दीजे पीला पुखराज तो संतान होने की संभावना बनेगी गुरुवार का ब्रत करे बहु गुरुवार का ब्रत करे एक पीला पु बन जाएगी, अब रही बात आजी विका की, तो आजी विका के लिए एक माने का रत्न धारन करा दिए, माने की, ये दो रत्न धारन करा दिए, पुखराज और माने की, तो संतान का भी योग बन जाएगा, और आजी विका का साधन भी बन जाएगा, ये दो काम करा दिए, और गुरुबार के दिन केला दान करें, गुरुबार के दिन केला ना खाएं. इस से राहत में. लुसरा कोई बिकल्ब ने. सोला सुमार रह चुकी है. नहीं, वो तो अच्छी बात है. सोला सुमार चंद्रमा का हुआ. धगवान संकर का हुआ. इनका गुरू नीच रासी में तो गुरू नीच रासी में होने के कारण 16 सुम्मार से फर्क नहीं पड़ेगा यही एक मुख़ बात है कि जो ग्रह प्रतिकूल है उस ग्रह को अनकूल करना चाहिए तब परिस्थितिया अनकूल होंगे भाई अगर किसी बच्ची की साधी नहीं हो रही उसके लिए महामरतुन्जा मंत्र जब किया जाया तो उससे क्या फायदा कात्यानी प्रयोक करो तो कन्या का बिवाह होगा महामरतुन्जा उसके लिए जो पलंग में चिपक गया है बीमार है समझ रहे है तो जो इलाज है जो बीमारी है उसका इलाज होना चाहिए तो गुरुवार को गुरु को सम्हालने की जरुएत तो अनकूलता आएगी दूसरा कोई बिकल्प ने अच्छा पुखराज और मानिक तो कितने रत्ती का पुखराज कूई बजण ने आप तो पहना दीज़ए किसका केरियर में बीजनेस के लिए कुछ यह कुछ कर नहीं से जहाँ भी कुछ काम करता है कुछ दिन करता है उसके बाद फिर कड़बड हो जाता है सनी से संबंदित कोई काम करा दीज़ए तेल, गैस, कोईला, लोहा, पेट्टोल, चमड़ा, काली चीजों सम्मद है सफलता मैं